तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मार्केट में मौजूद सभी आईपीओ के हम लोग GMP प्राइस के बारे में डिटेल्स में जानेंगे। इसके साथ ही हम लोग ये भी कैलकुलेशंस करने की कोशिश करेंगे कि अगर आपको इनमें से किसी भी आईपीओ के अंदर अलॉटमेंट मिल जाती है तो आपको एक लॉट की मदद से कितना प्रॉफिट हो सकता है। इसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे कुछ आईपीओ के अंदर अपडेट भी है। आज की डेट में एक आईपीओ आपको ओपन होते देखने को मिल जाएगा। इसके साथ ही आज की डेट में एक आईपीओ की लिस्टिंग भी आपको देखने को मिल जाएगी। तो इन दोनों आईपीओ के अंदर आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए, इस वीडियो के अंदर हम लोग डिटेल्स में डिस्कस करने वाले हैं। किसी भी आईपीओ का GMP चेक करने के लिए हम लोग एक वेबसाइट की हेल्प लेते हैं जिसका नाम है money mint idea dot com. आपको गूगल में इतना सर्च कर देना है। जैसे ही आप सर्च करेंगे आपको किसी भी पेज के ऊपर क्लिक कर देना। यहाँ पे देखिए होम का आइकन रहेगा, आप इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने ये वाला पेज ओपन हो जाएगा। अगर आप किसी और आईपीओ की अपडेट चाहते हैं तो यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करेंगे, सभी आपको डिटेल्स मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए ipo gmp आपको देखने को मिल जाएगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको पेज को नीचे स्क्रॉल करना है। जैसे ही आप पेज को नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे जितने भी आईपीओ रहेंगे मार्केट के अंदर सभी आईपीओ का GMP यहाँ पे आपको ये शो कर देगा। पहली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर अम्बे लेबोरेटरीज हमको देखने को मिल जाता है। इस आईपीओ की ओपनिंग डेट की बात करें तो 4 जुलाई से लेकर 8 जुलाई के बीच आईपीओ ओपन हुआ था। आज के डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस तीस रुपए चल रहा है, अड़सठ रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। ग्यारह जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में पर लॉट के अंदर साठ हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो अट्ठानवे रुपीज के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। तो आगे हम लोग डिस्कस करेंगे कि इस आईपीओ के अंदर आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए और कैसे आपको यहाँ पे इसको सेल करना है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर गणेश ग्रीन भारत का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। पांच जुलाई से लेकर नौ जुलाई के बीच आईपीओ ओपन हुआ था। आज की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस दो सौ बयालीस रुपए चल रहा है। एक सौ नब्बे रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया था। एक लॉट के अंदर आपको छह सौ शेयर मिलेंगे। बारह जुलाई को आईपीओ लिस्ट हो जाएगा। आज के डेट में GMP के हिसाब से अगर देखें तो एक लाख पैंतालीस हजार दो सौ रुपए का पर लॉट के अंदर प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो चार सौ बत्तीस रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर Effwa Infra And Research का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। पांच जुलाई से लेकर नौ जुलाई के बीच ये आईपीओ भी ओपन हुआ था। आज के डेट में इसका GMP प्राइस एक सौ उनतीस रुपए चल रहा है। इस आईपीओ का प्राइस बैंड बयासी रुपए रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको सोलह सौ शेयर मिलेंगे। बारह जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज के डेट में पर लॉट के अंदर दो लाख छह हजार चार सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो दो सौ ग्यारह रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर सहज सोलार का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ ग्यारह जुलाई से लेकर पंद्रह जुलाई के बीच ओपन रहने वाला है, यानी कि आज की डेट में ये आईपीओ ओपन हो जाएगा। इसके अंदर आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए आगे हम लोग यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। इस आईपीओ का GMP प्राइस एक सौ पैंसठ रुपए चल रहा है। एक सौ अस्सी रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको आठ सौ शेयर मिलेंगे। उन्नीस जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर एक लाख बत्तीस हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो तीन सौ पैंतालीस रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है।
अगली कंपनी की बात करें तो सती पॉलीप्लास्ट का आईपीओ आपको देखने को मिल जाएगा। 12 जुलाई से लेकर 16 जुलाई के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इसका GMP प्राइस बावन रुपए चल रहा है। एक सौ तीस रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको एक हजार शेयर मिलेंगे। बाईस जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर बावन हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ बयासी रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो प्रिजोर विजा टेक का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। बारह जुलाई से लेकर सोलह जुलाई के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। GMP इसका जीरो चल रहा है और एस्टिमेटेड प्रॉफिट की बात करें तो ऑलमोस्ट यहाँ पे जीरो चल रहा है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर एलिया कमोडिटीज का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। इन सभी आईपीओ के डिटेल्स रिव्यू वीडियो हमने चैनल्स के ऊपर अपलोड कर दिए। तो अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि आपको किसी भी आईपीओ की अपडेट या नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। इस आईपीओ की ओपनिंग डेट की बात करें तो ये आईपीओ भी बारह जुलाई से लेकर सोलह जुलाई के बीच ओपन रहने वाला है। आज की डेट में इस आईपीओ का GMP प्राइस बाईस रुपए चल रहा है। पंचानवे रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको बारह सौ शेयर मिलेंगे। बाईस जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर छब्बीस हजार चार सौ रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो एक सौ सत्रह रुपए के आसपास ये आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। अगली कंपनी की बात करें तो थ्री एम आर पेपर का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। इसका भी डिटेल्स रिव्यू वीडियो मैंने चैनल्स के ऊपर बना दिया है। अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी तो उस वीडियो को देखिएगा, कंपनी का बिजनेस मॉडल आपको समझ आ जाएगा। इस आईपीओ की ओपनिंग डेट बारह जुलाई से लेकर सोलह जुलाई के बीच रहने वाली है। बारह रुपए इसका GMP प्राइस चल रहा है। उनसत्तर रुपए इसका प्राइस बैंड रखा गया है। एक लॉट के अंदर आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। बाईस जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर चौबीस हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो इक्यासी रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो तनवील ई मोटर्स का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। ये आईपीओ पंद्रह जुलाई से लेकर अठारह जुलाई के बीच ओपन रहने वाला है। आज के डेट में GMP प्राइस छब्बीस रुपए चल रहा है। फिफ्टी नाइन रुपीज इसका प्राइस बैंड रखा गया है। पर लॉट के अंदर आपको दो हजार शेयर मिलेंगे। तेईस जुलाई को ये आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। आज की डेट में पर लॉट के अंदर बावन हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइस की बात करें तो पिचासी रुपए के आसपास ही आपको लिस्ट होते देखने को मिल सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर कटारिया इंडस्ट्रीज का आईपीओ हमको देखने को मिल जाता है। सोलह जुलाई से लेकर उन्नीस जुलाई के बीच आईपीओ ओपन रहने वाला है। इस आईपीओ का GMP प्राइस देखें तो अभी के लिए जीरो चल रहा है। एस्टिमेटेड प्रॉफिट की बात करें तो वो भी अभी जीरो चल रहा है। इसके साथ ही दोस्तों हमें कुछ और आईपीओ ओपन होते देखने को मिल जाएंगे, बट इनके GMP प्राइस के अंदर अभी कोई भी मूवमेंट नहीं है, तो हम इस आईपीओ को अभी के लिए यहाँ पे अवॉइड करेंगे। अभी दोस्तों हम लोग उन आईपीओ की बात कर लेते हैं जो आईपीओ ओपन होने वाले, जिन आईपीओ की लिस्टिंग रहने वाली, उनके अंदर आपकी क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए। तो यहाँ पे पहली कंपनी की बात करें तो अम्बे लेबोरेटरीज हमको देखने को मिल जाता है। ग्यारह जुलाई यानी आज की डेट में आईपीओ आपको लिस्ट होते देखने को मिल जाएगा। GMP के हिसाब से साठ हजार रुपए का प्रॉफिट दिखा रहा है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा जो भी आपको यहाँ पे प्रॉफिट मिल रहा है आप उसको बुक कर लीजिएगा। इस कंपनी के अंदर लॉन्ग टाइम में आपका पैसा नहीं बनने वाला। तो मुझे लगता है इस कंपनी का लिस्टिंग स्ट्रेटजी आपको समझ आ गया होगा। जो भी आपको प्रॉफिट मिल रहा है उसको आप बुक कर लीजिएगा। लॉन्ग टाइम के अंदर इस कंपनी में उतने अच्छे रिटर्न नहीं बनने वाले, क्योंकि कंपनी का कोई भी ऐसा बिजनेस मॉडल यहाँ पे यूनिक नहीं है, कोई भी इसको कॉपी करके फर्दरली अपना बिजनेस जो है स्टार्ट कर सकता है। अगली कंपनी की बात करें तो इसके अंदर सहज सोलार हमें देखने को मिल जाता है। कंपनी का पोर्टफोलियो काफी बड़ा है, कंपनी यहाँ पे यूनिक बिजनेस मॉडल कर रही है। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कल की डेट में ये आईपीओ ओपन होगा और मुझे पहले से पता है कि कल की डेट में ये आईपीओ ओवर सब्सक्राइब हो जाएगा। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप पहले दिन का यहाँ पे सब्सक्रिप्शन देखिएगा, दूसरे दिन का देखिएगा, उसके बाद आपको तीसरे दिन में यहाँ पे अप्लाई करना है ताकि आपको इजीली पता चल जाए कि इस आईपीओ के अंदर आपकी कितनी लिस्टिंग गेन मिलने वाली है और कितना ज्यादा यहाँ पे आपको कॉम्पिटिशन देखने को मिल सकता है। जितना ज्यादा कॉम्पिटिशन रहेगा उतने आपके अलॉटमेंट के चांसेस कम रहेंगे। बट अगर आपको अलॉटमेंट मिल जाती है आपको इस आईपीओ से अच्छा खासा लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है। इसके साथ ही अगर दोस्तों आप आईपीओ से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन लेना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए आपको IPO GMP, upcoming IPO, SME IPO, IPO subscription, IPO allotment, new NFO यानी म्यूचुअल फंड के अंदर जो न्यू कंपनियां ओपन होती है उनकी जानकारी, इसके साथ ही फोर्थ कमिंग आईपीओ, एंकर लिस्ट, इसके साथ ही अगर आप कोई डीमेट अकाउंट क्लोज करना चाहते हैं उन सभी टॉपिक की इंफॉर्मेशन आपको सिंगल वेबसाइट यानी मनी मिंट आइडिया के ऊपर आपको देखने को मिल जाएगी। अगर आप आईपीओ को लेके बिल्कुल सीरियस है तो आप यहाँ पे देखिए एक पेज है फोर्थ कमिंग आईपीओ, इसको आप कोशिश करें कि दिन में एक से दो बार जरूर विजिट करें, क्योंकि यहाँ पे जो भी फोर्थ कमिंग आईपीओ आने वाले रहते हैं उसकी जानकारी सबसे पहले मनी मिंट आइडिया के ऊपर साझा की जाती है। तो अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले और मनी मिंट आइडिया के ऊपर कोशिश करें कि एक से दो बार आप विजिट जरूर करें ताकि किसी भी आईपीओ की लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको मिल जाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं और किसी नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। चलिए धन्यवाद।